हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं संजना और मैं स्वागत करती हूं आपका हमारे चैनल avyud अकेडमी में। बेसिकली हमने स्टार्ट की है home based job की जॉब सीरीज़, जिसमें आप बिना किसी इन्वेस्टमेंट के आराम से पैसे कमा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अभी पांच वीडियो की हम बात करने वाले हैं, जिसमें आपको data entry, computer operator और फॉर्म फिलिंग की जॉब्स के बारे में हम आपको बताएंगे। तो दोस्तों चलिए पहली जॉब से स्टार्ट करते हैं, जो कि मैं आपको बताने वाली हूँ वो computer operator की है, जिसमें आप आराम से घर बैठे कमा सकते हैं। और जो कंपनी प्रोफाइल की बात करूं आगे तो वो है कंपनी है वो है एपटेक सॉल्यूशंस। और एक्सपीरियंस की बात करूं तो फ्रेशर्स टू वन ईयर्स, तो फ्रेशर्स आसानी से अप्लाई कर सकते हैं। और सैलरी पैकेज जो मिलने वाला है वो है like three lakh seventy five thousand minimum और maximum four lakh seventy five thousand per year. और साथ ही लोकेशन आपकी रहेगी पुणे, मुंबई, कोलकाता। लेकिन आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, आप किसी भी स्टेट से अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन कंपनी जो होती है प्रेफर करती है ज़्यादा जो वो लोकेशन देती है उसके लो, लोगों को। लेकिन अगर आप में टैलेंट है तो कोई आपको नहीं रोक सकता यहाँ पे काम करने से। वहीं पे जॉब डिस्क्रिप्शन की अगर मैं आगे बात करूँ तो यहाँ पर आपके यहाँ पे अर्जेंट रिक्वायरमेंट है data entry operator की। और ई बुक टाइपिंग प्रोजेक्ट्स की पे आपको जो सैलरी मिलती है वो एटीन थाउजेंड है, जो कि पर मंथ मिलती है। और आप साथ में आराम से part time या अगर आप फुल टाइम करना चाहते हो तो भी इसे कर सकते हो। और ये सिंपल और इजी है, आपको जो है यहाँ पे इमेजेस दी जाएंगी, बस आपको उसको नोटपैड पे लिखना है। ऐसे ही आपकी typing job होगी। आप जो है वर्क कंप्लीट करके, जैसे कि अगर वो हंड्रेड पेजेस का काम दे रहे हैं तो आप उनको ईमेल कर सकते हो कि हंड्रेड पेजेस करने के बाद, और कंप्लीट करने के बाद आप वर्क सबमिट कर सकते हो उनकी ईमेल आईडी पे। तो आपको हंड्रेड इमेजेस फाइल्स जो है कंप्लीट करनी होंगी आठ दिन के अंदर अंदर, और सिर्फ एक इमेज में जो है थर्टी लाइंस के कंटेंट होंगे। तो आपको घबराने की भी ज़रूरत नहीं है, आप आराम से आप जो है वन एटी रुपीज़ कमा सकते हो एटी परसेंट एक्यूरेटी पे, ठीक है। तो पेमेंट मोड मैंने आपको पहले ही बता दिया, एटीन थाउजेंड पर मंथ है। एक प्रोजेक्ट पे शायद आपको एटीन थाउजेंड दिया जा रहा है, लेकिन अगर कोई सिंपल प्रोजेक्ट है तो उस पर वो आपको हर महीने अठारह हज़ार देंगे। तो अब आगे बढ़ते हुए हम बात करते हैं कैंडिडेट प्रोफाइल की। तो कैंडिडेट प्रोफाइल में आपकी टाइपिंग स्पीड जो है रिक्वायर्ड है वो है twenty five to thirty word per minute. और अगर आप पर्सनल, आपके पास कंप्यूटर है, लैपटॉप है, तो ही आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। और ये काम आप फ्री टाइम में कर सकते हैं, तीन से चार घंटे जब आप फ्री होते हैं। खास करके हाउस वाइफ्स को टाइम नहीं मिलता है, तो जब भी वो फ्री हों दिन में वो काम कर सकती हैं आराम से। जॉब इन्फो की बात करें तो जो जॉब रोल है वो फ्रेशर्स के लिए है। इंडस्ट्रियल टाइप आपका रहेगा B P O, call centre, I T S. Functional area आपका रहेगा I T E S, B P O, K P O, L P O और कस्टमर सर्विसेज एंड ऑपरेशंस। और एम्प्लॉयमेंट टाइप है आपका part time, freelance and home based.
तो दोस्तों चलिए आगे बढ़ते हुए मैं एजुकेशन की बात करती हूँ। वैसे तो इसमें एजुकेशन की कोई रिक्वायरमेंट ही नहीं है। अगर आपने ग्रेजुएशन की है और पोस्ट ग्रेजुएशन की है तो गुड है, लेकिन अगर आप टेंथ और ट्वेल्थ पास हैं तो भी आप बिल्कुल मत घबराइए, आप आराम से इस जॉब को अप्लाई कर पाएंगे। वहीं आगे बढ़ते हैं, हम की स्किल्स की बात करेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो आपको कंप्यूटर की नॉलेज होनी चाहिए, इंटरनेट की नॉलेज होनी चाहिए, आपको कंप्यूटर ऑपरेट करना आना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे आपको पूरा बैक एंड का काम मिलने वाला है। टाइपिंग स्पीड जैसे कि मैंने आपको बताया था 25 टू 30 पर वर्ड है, यहाँ पे वर्ड पर मिनट है। और data entry operator आप रहेंगे। एम एस ऑफिस का में आपको एक्सेल, वर्ड और पीपीटी की नॉलेज होनी चाहिए और आपका जो रोल रहेगा वो कंप्यूटर data entry operator का रहेगा। तो दोस्तों अब मैं आगे बढ़ते हुए आपको कंपनी प्रोफाइल के बारे में बताना चाहूँगी। तो let's keep it short and simple. Company have incorporated other selves this year as private limited company for a project. Company have named it as Audio Library Projects. Company have started working on this project in the beginning of this year and company expect to complete our projects by the ending of the year 2020. Company are going to launch an audio e-library where all the books will be available to hear. Yes, you can read and true. We company are in process of converting all the books into audio format so that you can hear your favorite book and novels. So second बात ये रहेगी कंपनी की जो मैं आपको आगे बताने जा रही हूँ। Company is this process of converting books and novels in audio format. Company come to you with a great earning opportunity. Yes, you can. It, in fact, anyone can work with us in this project and earn a handsome income. दूसरी जॉब की बात करते हैं दोस्तों। तो दूसरी जॉब में यहाँ पे मैं बताना चाहूँगी आपको, जो दूसरी जॉब है वो data entry operator की है। तो बेसिकली ये home based है, तो आप आराम से टाइम निकाल के कर सकते हैं। वैसे भी लॉकडाउन चल रहा है अभी कोरोना वायरस की वजह से, मैं उम्मीद करती हूँ कि सब सेफ़ होंगे। तो आप घर बैठे अगर आप बोर हो रहे हो तो भी आप इस जॉब को अप्लाई कर सकते हो, अच्छी खासी income आ जाएगी भाई, क्योंकि आजकल बहुत सारे लोग हैं जिनको शायद सैलरी में कुछ प्रॉब्लम हो रही है, तो उनके पास एक अच्छी सिचुएशन है यहाँ पे। अगर आप करते हो data entry operator की जॉब तो आराम से आप अर्न कर सकते हो मनी। तो दोस्तों कंपनी प्रोफाइल की बात करते हैं। तो जो कंपनी है वो है विश टेक और एक्सपीरियंस जो रिक्वायर्ड है वो फ्रेशर्स टू फाइव ईयर्स है। और साथ ही फ्रेशर्स के पास यहाँ पे एक सुनहरा मौका है अप्लाई करने के लिए। सैलरी जो रहेगी वो है one lakh fifty thousand minimum और maximum five lakh fifty thousand per year. और लोकेशन आपकी रहेगी Delhi, N C R, Bengaluru and Hyderabad. तो वैसे तो आप किसी भी स्टेट से अप्लाई कर सकते हैं, इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है कि आप लोग अप्लाई नहीं कर पाएंगे, लेकिन हाँ दिल्ली एनसीआर, बेंगलुरु और हैदराबाद के लोगों को शायद वो ज़्यादा प्रेफर करें। बस यही चीज़ है जो आपको समझनी है। तो अब आगे बढ़ते हम जॉब डिस्क्रिप्शन की बात करेंगे दोस्तों। तो जॉब डिस्क्रिप्शन में ये आपकी data entry की जो जॉब है ये part time है, home based है। आपकी एज क्वालिफाइड क्वालिफिकेशन कोई मैटर नहीं करती कि आप किस एज के हैं। सैलरी आपको जो दी जाएगी वो eighteen thousand to forty five thousand per month के हिसाब से दी जाएगी। आप fresher हैं तो आप आराम से अप्लाई कर सकते हैं। ये जॉब इजी है, ऑनलाइन ऑफलाइन वर्क है, आप घर बैठे आराम से कर सकते हैं। आपको फ्लुएंट होना है एक लैंग्वेज में, या तो हिंदी या तो इंग्लिश, और सिर्फ आपको बेसिक नॉलेज होनी चाहिए कंप्यूटर की। तो दोस्तों अब आगे बढ़ते हुए हम कैंडिडेट प्रोफाइल की बात करते हैं। तो कैंडिडेट प्रोफाइल में मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है आपके पास लैपटॉप, सिस्टम या एंड्रॉयड फ़ोन होना चाहिए। पेमेंट्स आपको डेली, वीकली और मंथली बेसिस पे मिलेगी। आप घर बैठे part time job कर सकते हैं, यहाँ पे आपको कोई प्रेशराइज नहीं किया जाएगा और ना ही कोई टाइम बाउंड है और आप खुद के बॉस हैं। तो अब आगे जो है हम जॉब इन्फो की बात करने वाले हैं दोस्तों। तो यहाँ पे इंडस्ट्रियल टाइप आपका है BPO, call centre, ITS। Functional area आपका रहेगा ITES, BPO, KPO, LPO और customer services and operations. Employee type की बात करें तो part time, freelance और home based. तो आगे बढ़ते हुए दोस्तों बात करते हैं एजुकेशन की। तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन में अगर आप टेंथ पास हैं, ट्वेल्थ पास हैं तो भी गुड है, अदरवाइज़ आप ग्रेजुएट हैं और पोस्ट ग्रेजुएट हैं तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। और घर बैठे बिना इन्वेस्टमेंट के पैसा आए तो किसको बुरा लगता है, तो करो ना यार, अप्लाई कर दो। और की स्किल्स की बात करें यहाँ पे तो computer operator, बैक ऑफिस की जॉब है ये। टाइपिंग स्पीड आपकी अच्छी होनी चाहिए, अगर नहीं भी है तो भी आप आराम से ऑनलाइन बहुत सारे टूल्स हैं, आप उनको यूज़ करके अच्छी कर सकते हो। Data entry operator रहेंगे आप। एमएस ऑफिस में आपको नॉलेज होनी चाहिए, बेसिकली आजकल सभी को नॉलेज होती है एमएस ऑफिस की। कंप्यूटर में आपका data entry की आप यहाँ पे ऑपरेटर रहेंगे। दोस्तों चलिए अब तीसरी जॉब की तरफ बढ़ते हैं जो कि है computer operator की, और फ्रीलांसिंग वर्क आप कर सकते हैं आराम से, जैसे कि हम बेसिकली फ्रीलांसिंग की बात कर रहे थे। तो विदाउट इन्वेस्टमेंट पैसा आता किसको अच्छा लगता है, सिर्फ आपको अपनी स्किल्स जो है वो देनी है और आप आराम से घर बैठे कमा सकते हो। और कंपनी प्रोफाइल की तरफ बढ़ें तो फ्रेशर्स टू थ्री इयर्स है, तो यहाँ पे Job seekers और फ्रेशर्स को एक अच्छा मौका मिल रहा है अप्लाई करने के लिए। वही सैलरी की बात करें तो one lakh twenty five thousand है मिनिमम और मैक्सिमम है two lakh fifty thousand per year. Location जो रहेगी, वैसे तो मैं आपको बता चुकी हूँ ऑलरेडी कि कहीं से भी आप अप्लाई कर सकते हो ओवरऑल इंडिया से, लेकिन बेसिकली लोकेशन जो है वो है भुवनेश्वर, पोर्ट ब्लेयर और चंदनपुर। तो दोस्तों आगे बढ़ते हुए जॉब डिस्क्रिप्शन की बात करते हैं। तो जॉब डिस्क्रिप्शन में अर्जेंट रिक्वायरमेंट है कैंडिडेट की। कंपनी जो है वो आईएसओ सर्टिफाइड है, ठीक है, और वो फ्रेशर्स एंड एक्सपीरियंस दोनों कैंडिडेट्स को ढूंढ रही है। अगर आप एक्सपीरियंस हो तब भी अप्लाई कर पाओगे और fresher हो तब भी अप्लाई कर सकते हो। बस आपके पास गुड कम्युनिकेशन स्किल होनी चाहिए और आपको कंप्यूटर की नॉलेज होनी चाहिए ताकि आप वर्क स्मार्ट कर सको और अच्छा कमा सको। तो आगे बढ़ते हुए अब कैंडिडेट प्रोफाइल की बात करना चाहूँगी। जो सीरियस कैंडिडेट हैं, जो काम करना चाहते हैं, वो अप्लाई कर सकते हैं। कंप्यूटर की उनको नॉलेज होनी चाहिए और ये जो काम होगा ये प्रोजेक्ट पे बेस्ड होगा और टाइम लिमिट भी प्रोजेक्ट के हिसाब से ही दी जाएगी। तो यहाँ पे बेसिक कंप्यूटर नॉलेज है जो आपकी रिक्वायरमेंट है और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आपके पास लैपटॉप और सिस्टम होना चाहिए, क्योंकि आप जो क्योंकि मैं home based job बताती हूँ तो इट्स क्वाइट नेचुरल कि आपके पास लैपटॉप हो, सिस्टम हो और मोबाइल फ़ोन हो। पेमेंट्स की बात करें तो वीकली और मंथली पेमेंट के हिसाब से आपको पेमेंट दी जाएगी, तो उसकी टेंशन लेने की आपको ज़रूरत नहीं है। आप वीकली लेना चाहते हैं तो वीकली ले लीजिए और अगर आप मंथली लेना चाहते हैं तो मंथली ले लीजिए। कोई प्रेशर नहीं होगा, कोई टाइम बाउंड नहीं है और आप अपने खुद के बॉस रहेंगे अगर आप इस कंपनी से जुड़ते हैं तो। तो जॉब इन्फो में आपको बताना चाहूँगी, जो जॉब रोल है वो फ्रेशर्स के लिए है। इंडस्ट्रियल टाइप है आपका BPO, call centre, ITES। Functional area आपका रहेगा ITES, BPO, KPO, LPO और कस्टमर सर्विसेज ऑपरेशंस। वही एम्प्लॉयमेंट टाइप है आपका full time permanent, role category है अदर्स। एजुकेशन की बात करूँ तो अगर आप टेंथ ट्वेल्थ पास हैं तो भी आप आराम से अप्लाई कर सकते हैं, बस आपकी कम्युनिकेशन स्किल अच्छी होनी चाहिए और आपकी किसी भी एक लैंग्वेज में कमांड होनी चाहिए, हिंदी या इंग्लिश। आप अगर ग्रेजुएट हैं तब भी अप्लाई कर सकते हैं, पोस्ट ग्रेजुएट हैं तब भी अप्लाई कर सकते हैं, अदरवाइज़ कोई रिक्वायरमेंट नहीं है कि आप ग्रेजुएट हो और या फिर पोस्ट ग्रेजुएट हो। तो अब आगे बढ़ते हुए हम की स्किल की बात करते हैं तो आपके पास कंप्यूटर ऑपरेट करना आना चाहिए, आपको इंटरनेट की नॉलेज होनी चाहिए क्योंकि ये आपको बैक ऑफिस का काम दिया जाएगा, आपकी टाइपिंग स्पीड अच्छी होनी चाहिए, आपको एम एस ऑफिस की नॉलेज होनी चाहिए और data entry operator का आप यहाँ पे वर्क करोगे। तो अब हम आगे बढ़ते हुए चौथी जॉब की बात करते हैं। चौथी जॉब में आपको यहाँ पे बताया जाएगा कि data entry job आप कैसे कर सकते हो और क्या चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। तो data entry की जब आप घर पे भी आप काम कर रहे हो फ्री होके, लेकिन लगातार काम मत कीजिएगा, बीच बीच में उठते रहिएगा ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो किसी भी चीज़ को लेके। कंपनी प्रोफाइल की बात करें आगे तो जो कंपनी है वो है Anurag electronic Gujarat private limited और एक्सपीरियंस जो रिक्वायर्ड है वो है वन टू फाइव ईयर्स और सैलरी पैकेज आपकी रहेगी one lakh twenty five thousand minimum और maximum one lakh fifty thousand per year. Location आपकी रहेगी मुंबई, लेकिन आप कहीं से भी अप्लाई कर सकते हो अगर आप data entry job करने में सक्षम हो तो। आपकी टाइपिंग स्पीड भी अच्छी हो, बस कुछ चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। जॉब डिस्क्रिप्शन की बात करें तो आप हाउस वाइफ हो तो भी अप्लाई, और हाउस वाइफ्स के लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है यहाँ पे अप्लाई करने के लिए। बस थोड़ा सा आपको data entry और कंप्यूटर ऑपरेट करने का एक्सपीरियंस होना चाहिए। आप ग्रेजुएट हो तब भी अप्लाई कर सकते हो, बस एज लिमिट जो है आपकी 21 मिनिमम होनी चाहिए और मैक्सिमम 40 ईयर्स।
आपकी अच्छी टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए। सैलरी आपको मिलेगी इलेवन थाउजेंड मिनिमम और मैक्सिमम ट्वेल्व थाउजेंड पर मंथ। आप अप्लाई कर सकते हो जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट हैं सीवी में। तो सीवी जो है, सीवी में जो मेंशन किया गया, आप ईमेल आईडी क्या डालोगे जब सीवी भेजोगे मेल पे, interview at the rate N D sin four dot com और जो सिलेक्शन होगा वो टाइपिंग टेस्ट पे होगा और आपकी इंटरव्यू पे डिपेंड होगा। जॉब इन्फो की बात करें तो जो जॉब रोल है वो है एसोसिएट, सीनियर एसोसिएट और नॉन टेक्निकल का। वहीं इंडस्ट्रियल टाइप आपका रहेगा BPO, call centre, ITES. Functional area आपका रहेगा ITES, BPO, KPO, LPO, customer services and operations. वहीं मैं बात करूँ एम्प्लॉयमेंट टाइप की तो ये फुल टाइम जॉब है, फ्रीलांस है, home based है और आप इसे part time में भी कर सकते हो। वहीं मैं बात करूँ कि रोल कैटेगरी की तो बैक ऑफिस है, बैव है, ट्रांसलेशंस प्रोसेसिंग है। अब हम आगे बढ़ते हुए एजुकेशन की बात करते हैं तो यहाँ पे वैसे तो ग्रेजुएट या पोस्ट ग्रेजुएट की रिक्वायरमेंट नहीं है, लेकिन अगर आप हैं तो और भी गुड है। अदरवाइज़ टेंथ ट्वेल्थ पास भी अप्लाई कर सकते हैं, बस आपकी इंग्लिश अच्छी होनी चाहिए या फिर हिंदी। की स्किल्स की तरफ बढ़ते हैं आगे। की स्किल्स की बात करें तो आपकी टाइपिंग स्पीड अच्छी होनी चाहिए, या आप पूरा बैक ऑफिस का काम कर रहे हैं, आप computer operator रहेंगे, इंटरनेट की नॉलेज है आपके पास और एम एस ऑफिस की नॉलेज की रिक्वायरमेंट है। बस इतना आपके पास है। अगर data entry की ऑपरेटर की नॉलेज है आपके पास तो और भी अच्छा रहेगा, जिससे कि आप आराम से अप्लाई करके इस जॉब को समझ सकते हैं और इस जॉब से पैसे कमा सकते हैं। तो दोस्तों आगे बढ़ते हुए अब हम बात करने जा रहे हैं पांचवी जॉब की तरफ। तो पांचवी जॉब जो है वो है ऑनलाइन data entry की। ये work from home है, मतलब बेसिकली सारी वैसे तो work from home थी, data entry की थी, फॉर्म फिलिंग की थी, तो ये सब जॉब्स आप आराम से घर बैठे कर सकते हो क्योंकि इसमें कोई इन्वेस्टमेंट नहीं होती फर्स्ट ऑफ ऑल। और दूसरी चीज़ ये होती है कि आप खुद के बॉस होते हो, आप जब चाहो तब काम कर सकते हो, जो भी आपका फ्री टाइम हो। और हाउस वाइफ्स को अपना काम भी नहीं छोड़ना पड़ता, वो अपने बच्चों के साथ साथ कुछ अर्न कर सकती हैं, अपने पतियों के साथ जो है आज के दौर में कंधे से कंधा मिला के चल सकती हैं, अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट के साथ वर्क कर सकती हैं। तो दोस्तों चलिए अब आगे बढ़ते हुए कंपनी प्रोफाइल की बात करते हैं। तो यहाँ पे फ्रेशर्स टू फाइव इयर्स का एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है। तो Job seekers, हाउस वाइफ और सबके पास एक अच्छा मौका है अप्लाई करने के लिए, जो भी जॉब सर्च कर रहा हो इस लॉकडाउन के मौके में। तो two lakh twenty five thousand minimum और maximum three lakh thirty seventy five thousand per year है सैलरी यहाँ पे। जो लोकेशन है जिसको कहीं से भी लोग अप्लाई कर सकते हैं, तो वैसे भी यहाँ पे लोकेशंस दे रखी हैं, चेन्नई, पुणे, दिल्ली एनसीआर, मुंबई, अहमदाबाद, बेंगलुरु और चंडीगढ़। तो दोस्तों वैसे तो सुना है चंडीगढ़ दो स्टेट की राजधानी है, हरियाणा और पंजाब की। तो अब जॉब डिस्क्रिप्शन की तरफ बढ़ते हैं आगे। तो यहाँ पे अर्जेंट रिक्वायरमेंट है data entry ऑपरेटर की, और जो कि टाइपिंग जो है अच्छी हो वो part time में भी कर सकता है और चाहे तो फुल टाइम में भी ये काम कर पाएगा।
और साथ ही जो कंट्रीब्यूट कर सके डेली बेसिस पे वर्क, जो कि रोज़ काम कर पाए। उसके पास लैपटॉप होना चाहिए, एक्टिव इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए और लैपटॉप होना चाहिए। तो अब आगे बढ़ते हो दोस्तों, अब मैं बात करने जा रही हूँ जॉब इन्फो की। तो यहाँ पे जो रोल है वो फ्रेशर्स के लिए है, industrial type BPO, call centre, ITES है। फंक्शनल एरिया आपका रहेगा ITES, BPO, KPO, LPO, customer services, operations. Employment type रहेगा आपका फुल टाइम परमानेंट। और अब मैं एजुकेशन की बात करना चाहूँगी तो ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट हैं वो भी अप्लाई कर सकते हैं। जो फ्रेशर्स हैं ट्वेल्थ क्लास के बाद जॉब करना चाहते हैं वो भी अप्लाई करना कर सकते हैं। और टेंथ क्लास मतलब जिनकी प्रॉब्लम आ गई थी या जिन्होंने जो है स्टडी छोड़ दी या जो ओपन से कर रहे हैं वो भी अपनी स्टडी का खर्चा उठाते हुए इस जॉब को अप्लाई कर सकते हैं। और साथ ही की स्किल्स की बात करें अब तो computer operator है, बैक ऑफिस है, टाइपिंग स्पीड आपकी अच्छी होनी चाहिए। ये जो जॉब है data entry operator की है, एम एस ऑफिस की आपको नॉलेज होनी चाहिए जिसमें वर्ड, एक्सेल और पावर पॉइंट आता है। बेसिकली सभी को नॉलेज होती है आजकल, तो आप data entry का वर्क कर रहे हो। दोस्तों मैं उम्मीद करती हूँ कि मैंने आपको जो पांच data entry की जॉब्स बताई हैं, computer operator की जॉब बताई है, उसमें से आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आई होगी। अगर प्रॉब्लम आई है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स पे कमेंट कीजिए, कोई भी प्रॉब्लम आती है तो। और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि आप अप्लाई कैसे करोगे, तो मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखे हैं पांचों वीडियो के। जौन सी वीडियो आपको अप्लाई करनी है, चाहे वो फर्स्ट है तो आप फर्स्ट पे क्लिक करके यूआरएल पे क्लिक करके naukri.com पे जा करके आराम से अप्लाई कर सकते हो। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा ताकि आपको हमारी न्यू न्यू जॉब्स की अपडेट्स मिलती रहें जो कि home based ही होंगी।